हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने G7 शिखर सम्मेलन को कोरोना वायरस के चलते सितंबर तक के लिए टाल दिया है। साथ ही ट्रंप ने कहा था कि वो इस G7 group में भारत को भी जोड़ना चाहते हैं। तो आज हम इस खबर के बारे में आपको बताएंगे क्या है G7 और इसके सम्मिलित होने से भारत को क्या-क्या फायदे होंगे। तो G7 दुनिया के सात सबसे विकसित और औद्योगिक महाशक्तियों का एक संगठन है। इसे ग्रुप ऑफ सेवन के नाम से भी जाना जाता है। अभी इस संगठन में शामिल देशों के नाम कुछ इस प्रकार हैं, जो कि संयुक्त राज्य America, France, United Kingdom, Canada, Italy और जर्मनी है। शुरुआत में यह छह देशों का समूह था, जिसकी पहली बैठक 1975 में हुई थी। इस बैठक में वैश्विक आर्थिक संकट के संभावित समाधानों पर विचार किया गया था। अगले साल कनाडा इस समूह में शामिल हो गया और इस तरह यह G7 बन गया। G7 देशों के मंत्री और नौकरशाह आपसी हितों के मामले पर चर्चा करने के लिए हर साल मिलते रहते हैं। प्रत्येक सदस्य देश बारी-बारी इस समूह की अध्यक्षता करता है और दो दिवसीय वार्षिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है। यह प्रक्रिया एक चक्र में चलती है, जिसमें ऊर्जा नीति, जलवायु परिवर्तन, एच I V AIDS और वैश्विक सुरक्षा जैसे कुछ विषय होते हैं, जिन पर पिछले शिखर सम्मेलनों में चर्चाएं भी हुई थी। वहीं अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वह G7 सम्मेलन को फिलहाल सितंबर तक टालने जा रहे हैं। इससे पहले वह भारत, Australia, रूस और दक्षिण कोरिया को बैठक के लिए आमंत्रित करना चाहते हैं। बता दें कि छियालीसवां G7 शिखर सम्मेलन का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यमों से 10 जून से 12 जून तक आयोजन प्रस्तावित था। तो अब ये समझ लेते हैं कि G7 में शामिल होने से भारत को और क्या-क्या फायदे होंगे। तो G7 दुनिया की सबसे बड़ी और संपन्न अर्थव्यवस्थाओं वाले सात देशों का एक मंच है। इसमें France, Germany, Italy, Japan, America, Britain और कनाडा पहले से ही शामिल हैं। इन देशों के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था और मुद्रा के मुद्दों पर हर साल बैठक करते हैं। इस ग्रुप में भारत के शामिल हो जाने से विश्व बाजार में भारत का कद और बढ़ जाएगा, जिससे विदेशी निवेश में बढ़ोतरी भी होगी। वहीं राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से बातचीत में कहा कि वह G7 सम्मेलन को टाल रहे हैं और इससे इतर अन्य देशों को आमंत्रित करेंगे। उन्होंने कहा कि G7 सम्मेलन को आगामी सितंबर माह तक टालने मैं जा रहा हूं। इसकी जगह मैं भारत, Australia, रूस और दक्षिण कोरिया को बैठक के लिए आमंत्रित करना चाहता हूं। उन्होंने कहा, मुझे नहीं लगता कि G7 ठीक से यह दर्शाता है कि दुनिया में क्या चल रहा है। यह देशों का एक बहुत पुराना समूह है। वहीं G7 में शामिल होना भारत के लिए बड़ी कूटनीतिक जीत भी होगी। अब भारत को देखने का नजरिया दुनिया ने भी बदल लिया है। अब भारत की बात पूरी दुनिया सुनती है। अब बड़े और ताकतवर मुल्क भारत को सुपर पावर की कतार में खड़ा मानते हैं। ये सब संभव हुआ है वर्ल्ड लीडर narendra modi जी की वजह से। बीते छह साल में भारत दुनिया के सुपर पावर देशों की कतार में खड़ा हो गया है। दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और मोदी की दोस्ती भी अब दुनिया देख चुकी है। तो पीपल्स, जानकारी कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही लगातार अपडेट्स और इस तरह की जानकारियां पाने के लिए जुड़े रहें Hindustan Mirror के साथ। धन्यवाद।